नमस्कार, मैं doctor Vivek, spine surgeon, Welton hospital, Jaipur. सामान्यतः जो मरीज़ हमारे पास आते हैं, जिस दर्द के लिए सबसे ज़्यादा मरीज़ हमारे पास आते हैं, वो अगर अपन दैनिक दिनचर्या के हिसाब से देखें तो कमर दर्द के लिए सबसे ज़्यादा पेशेंट जो होते हैं डॉक्टर के पास विजिट करते हैं। तो आज जिस टॉपिक पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कमर दर्द। इसके जो प्रमुख कारण है, क्यों ये होता है, कुछ ऐसे एक्सरसाइज के बारे में अपन बातें करेंगे कि वजह से कमर दर्द के अंदर मरीज़ को बिना ज़्यादा मेहनत किए काफ़ी अच्छा आराम मिल सकता है। सबसे पहले जो कमर दर्द का कारण है हम लोग देखें तो सबसे पहले जो कारण आता है वो है मरीज़ का लगातार एक कंडीशन के अंदर बैठना या खड़े रहना, जो बिल्कुल भी सही स्थिति के अंदर ना बैठने की वजह से कमर दर्द काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो कुछ डायग्राम मैं आपको दिखाना चाहूँगा जिसमें हम दिखाएंगे कि पेशेंट का बैठने का तरीका और पेशेंट का काम करने का तरीका अगर वो गलत हो तो उस पर जो रीढ़ की हड्डी पर अनावश्यक दबाव बढ़ता है, जिसकी वजह से पेशेंट को कमर दर्द है वो उसके दिनचर्या के अंदर शामिल हो जाता है। तो बैठने का तरीका, अगर आप बैठ रहे हैं तो लंबा मत बैठिए, 15 से 20 मिनट के बाद आप अपने पोस्चर को चेंज कीजिए। खड़े रहने में और लेटने में भी यही जो स्थिति है वो ध्यान रखिए कि आप एक गलत पोजीशन के अंदर लंबे समय तक लेटना या बैठना ना करें। बैठने के अंदर जो ये डायग्राम है इसके अंदर अपन देखेंगे, हम लोग देखेंगे कि जो बैठने का तरीका है वो अपने को कुबड़ निकाल के नहीं बैठना होता। बैठने का जो पोस्चर होता है वो हमेशा इरेक्ट पोस्चर, हम लोग जिसको मेडिकल लैंग्वेज के अंदर बोलते हैं, इरेक्ट पोस्चर होना चाहिए। और जो बॉडी का पोस्चर होता है, अगर आप इस डायग्राम के अंदर देखेंगे कि तो बैठते हुए आप तकिए वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कमर का सही पोस्चर बनाने में अपनी मदद करेगा। वैसा ही दो दूसरा कारण है वो है कि जो अपन कमर को ज़्यादा झुका के जो काम करते हैं, लगातार काम करना झुका के, ये अपने रीढ़ की हड्डी पर अनावश्यक दबाव डालता है। तो इस जो बैठने का तरीका है या आगे झुक के काम करने का तरीका है वो भी इस चित्र के द्वारा अपन हम लोग समझ सकते हैं कि जो गर्दन कमर झुका के काम करने का तरीका है वो सही तरीका इस डायग्राम के माध्यम से अपन समझ सकते हैं। इसके अलावा जो तीसरा मेन मुख्य कारण है वो है मरीज़ का कमर से संबंधी कोई भी टाइप का व्यायाम या कसरत नहीं करना है। अगर आप कसरत या व्यायाम नहीं करेंगे, एक्सरसाइज कमर से संबंधी नहीं करेंगे, तो उसके परिणाम स्वरूप लगातार जो रीढ़ की हड्डी के आसपास की मसल्स है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाएगी दिन ब दिन, और जो शरीर का बॉडी का पूरा वजन है वो पूरा रीढ़ की हड्डी पर आ जाएगा, जिसकी वजह से मरीज़ को कमर दर्द शुरुआत कमर दर्द की हो जाती है। तो कमर दर्द के लिए कुछ स्पेशल टाइप की एक्सरसाइज होती है जिनके बारे में अलग से वीडियो बनाए गए हैं, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर अलग से वीडियो बने हुए हैं। पर जो एक्सरसाइज है वो डॉक्टर के निर्देशानुसार ही स्टार्ट करनी चाहिए। एक बार डॉक्टर के पास आप विजिट कीजिए और आपके पेन के अकॉर्डिंग, आपके दर्द के अकॉर्डिंग कौन सी कसरत आपके लिए सही रहेगी उसके बारे में आपको डॉक्टर गाइड करेंगे। तो मेरा आपको यही कहना है कि कमर दर्द है उसको अपने दिनचर्या में शामिल मत होने दीजिए। इसके लिए दो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, पहला कमर का सही इस्तेमाल और दूसरा कमर से संबंधी एक्सरसाइज।